प्राइवेट अस्पताल में चाहे इस अस्पताल में हो चाहे उस अस्पताल में हो मेरा आप लोगों से निवेदन है कि आप ये इंसिस्ट मत कीजिए कि मेरे को इसी अस्पताल में जाना है वो हमारे लिए मुश्किल होगा लेकिन अभी फिलहाल आपका मुख्यमंत्री होने के नाते में आपको एश्वार कर रहा हूँ कि अभी दिल्ली के अंदर बेड्स की कमी नहीं है और मेरी मीडिया से भी निवेदने की जब आप दिखाते हैं कि इन तीन अस्पतानों के अंदर सारे बेड्स खतम हो गए हो सकता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि दिल्ली के अंदर इस टाइम प्राब्लम हो गई दिल्ली में इस वक्त भी 5000 से ज़ादा बेड्स एवेलेबल हैं आज मेरी सुबह से कई मीटिंग्स हो चुकी है हम और भी बड़े स्तर के उपर बेड्स बढ़ाने की प्रयास कर रहे हैं औक्सिजन बेड्स बढ़ाने की प्रयास कर रहे हैं ताकि और ज़्यादा बेड्स की कैपैसिटी बढ़ाई जाए जिससे की लोगों को सही इलाज समय पे इलाज मिल सके लेकिन स्थिती जैसे हम देख रहे हैं रोज केसे बढ़ते जा रहे हैं, इस ठिती को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली सरकार ने कुछ नरने लिये हैं, आज LG साथ के साथ मीटिंग हुई थी और सब ने मिलके ये नरने लिये हैं कि वीकेंड के उपर करफ्यू दिल्ली के अंद या निया ये चीर लगाया जाएगा इसका कारण यह है कि लग बग हफते के दौरान वर्किंग डेज के दौरान आदमी को अपनी कमाई करने के लिए जाना होता है आदमी को अपने काम पे जाना होता है लेकिन वीक translate जो लोग निकलते है वो अपने entertainment के लिए या दूसरी activities के लिए निकलते हैं जो कि curtail की जा सकती है जो कि जिसके उपर अंकुष लगाया जा सकता है उससे बहुत ज़्यादा लोगों को दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसलिए chain तोडने के लिए weekend के उपर ताकि लोग ज़्यादा संपर्क में ना है बड़ी चीज है कि ये शादियों का season है और कई लोगों की already शादी की dates decide हो चुकी है सब कुछ तैयारिया हो चुकी है हम नहीं चाहते कि उनको किसी तरह की तकलीफ हो ऐसे लोगों को जो essential services हैं और खास कर जो शादियां हैं उनको हम curfew passes देके उनको allow करेंगे उनका movement हम allow करेंगे वो curfew passes के apply कर सकते हैं और उनको जल्द से जल्द बिना किसी harassment के हम curfew passes देंगे malls, gyms, spas और auditoriums को फिलहाल बंद करने के निर्देश दिये जा रहे हैं cinema halls 30% की capacity पे चल सकते हैं weekly markets जो हैं वो एक weekly market per day per zone के हिसाब से allow किया जाएगा और weekly market में ज्यादा भीड़ ना हो इसके लिए भी special इंतिजाम कुछ किये जा रहे हैं जिसके आज order निकाले जाएंगे restaurants में अब वहां बैठ के खाने की इजाज़त नहीं होगी किवल home delivery permit की जाएगी और सभी markets के अंदर public places के अंदर enforcement को और ज्यादा सख्त किया जाएगा ताकि social distancing और mask को implement किया जासे के ताकि लोग mask पहनें अब ही हम देख रहे हैं कि कई सारे लोग बिना mask के घूम रहे हैं कि आपकी सेहत के लिए दूसरों की सेहत के लिए नुकसान दायक हो सकता है यह सारे restrictions हम आपके लिए लगा रहे हैं आपके परिवार के लिए लगा रहे हैं आपकी सेहत के लिए लगा रहे हैं आपकी जिंदगी के लिए लगा रहे हैं मैं समझ सकता हूं कि इन restrictions के विजए से आपको काफी तकलीफ होगी लेकिन आप ये भी समझ रहे होंगे और पूरा साथ देंगे सरकार का मेरा पूरा साथ देंगे कि ये restrictions इस वक्त लगाने कितने जरूरी है इन सभी restrictions को पालन करने के लिए मैं आप सब से हाज जोड़ के सहयोग की अपील करता हूँ मैं उमीद करता हूँ कि ये जो करोना की चौथी वेवाई है इस चौथी वेव को भी हम सब दिल्ली वाले मिलके पहले जो तीन वेवाई थी उसकी तरह से हम जरूर सफल होंगे जल्द सफल होंगे ताकि हम लोगों को इससे भी जल्दी मुक्ते मिल सके नमस्कार